तो बच्चो मुझे बोलावा है कि A, B, C, D की value निकालनी है काफी इजी है बच्चो This is equals to this मल्टिप्लाय मैं पहले मैं इन दोनों को multiply करता हूँ बच्चो तब मैं निकालने कोशिश करूँगा तो यह हो जाएगा बच्चो 3, 4, 2, 5 मैं इसको सीदे सीदे multiply करता हूँ बच्चो तो यह हो जाएगा A into 1, A, B into 0, 0 फिर A into 0, 0, फिर B into 1, B, ठीक है फिर नीचे वाले C into 1, C, फिर D into 0, 0 फिर C into 0, 0, D into 1, D, ठीक है बस हम मैं solve कर लेता हूँ 3, 4, 2, 5 equals to A, B, C, T कितना easy हो गया बच्चो यह तो A equals to 3, B equals to 4, C equals to 2, D equals to 5 तो काफी easy हो गया बच्चो चलो next करते है